फ्रेंड, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है अच्छे होंगे। तो, तो चलिए कुछ नया ट्राई करते हैं। आज कुछ मीठा हो जाए। आज मैं मीठा केले की बर्फ़ी बनाने जा रही हूँ। आप देख सकते हैं, उसमें आप चाहें तो एक या दो केले रख सकते हैं। मैं एक केला ली हुई हूँ। ये पूरा बिल्कुल पका हुआ केला है। इसको आप ऐसे करके छील लें और छोटे छोटे इसके नाइफ से टुकड़े काटें। आप देख सकते हैं मैंने केले को छील लिए हैं अच्छे से, इसका छिलका हटा लें। और आप इधर देखिए, ये सारे इंग्रेडिएंट्स हैं। घी है चार चम्मच के लगभग, एक कटोरी के लगभग मैंने आटे लिए हैं गेहूं के, काजू है और चिरौंजी, नारियल मैंने लिए हैं, किशमिश, ये कलर है, फूड है, फूड कलर है, इलायची है, ये शक्कर है। अब मैं इसे केले को कट करके आप हाथ से भी ऐसे तोड़ भी सकते हैं या नाइफ़ की सहायता से इसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट भी कर सकते हैं ऐसे। और इसे मैं अब ग्राइंड करूँगी। आप देख सकते हैं मैंने केले को ग्राइंड कर लिए है, इसमें मैंने पानी नहीं डाले हैं। पके हुए केले और भी मीठे अधिक होते हैं। और आप देख सकते हैं मैंने इधर शक्कर को भी चाकू की सहायता से इसे तोड़ लिया है। आप इसी तरह से इसको टुकड़े टुकड़े छोटे छोटे टुकड़े कर ले। इसमें दो से तीन चम्मच के लगभग आप पानी डाल करके इसे गला ले पूरी तरह से। देखिए इस तरह से आप भी इसको अच्छे से भिगो डालें तो ये अपने आप थोड़ी देर में दो मिनट के अंदर में पूरी तरह से मेल्ट हो जाता है, देख गलने लगेगा। देख सकते हैं इस तरह से इसे। तब तक मैं इधर ड्राई फ्रूट को थोड़ा सा फ्राई कर लेती हूँ, डीप फ्राई। देख सकते हैं मैंने गैस को ऑन कर लिया है, पैन गरम है, इसमें थोड़ा सा एक चम्मच के लगभग मैं घी डाल करके, देखिए इस तरह से एक चम्मच के लगभग आप घी डाल करके इसे आप ड्राई फ्रूट को भून सकते हैं। भून ले, आप भून भी सकते हैं या सूखा वैसे भी डाल सकते हैं। दो चार मैंने काजू भी डाल दिए हैं। इलायची को भी आप बस कर ले, कूट करके उसे उनको डीप फ्राई कर लिया है इसे अच्छे से। आप भी इसी तरह का ज़्यादा ब्लैक ना होने दे, सब भून ले। उसके बाद मैं थोड़ा सा दो चम्मच के लगभग मैंने घी डाल करके आटे को अच्छे से आप मिक्स करते हुए इसे भूनते जाए जब तक ये कलर गुलाबी कलर में ना आ जाए। ऐसे करके आप भी भूनते रहें इसे। देख सकते हैं इस तरह धीमी या लो फ्लेम पर ही ये प्रोसेस करें, नहीं तो अच्छे से भूनेंगे नहीं। और देख सकते हैं इसे इसी तरह से आप भी भूनते जाए इसे।
आप देखिए इसकी कलर भी चेंज होने लगी है। एक से दो मिनट लगता है इसे भूनने में। आप इसमें थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डाल दें। ये नारियल का जो मैंने नारियल है और चिरौंजी मैंने डाले हैं, चार पाँच दाने चिरौंजी के हैं और नारियल का बुरादा डाला है। आप देख सकते हैं इसमें ये जो मैंने बनाना तो ग्राइंड जो किए थे उसे आप इसमें ऐड करते जाएं, कर लें। फिर से इसे मिक्स करें। अगर आपको घी कम लगे तो आप और चार चम्मच के लगभग इसमें पूरे लग जाते हैं। देख सकते हैं इसे, देख सकते हैं केले को भी मैंने अच्छे से इसमें मेल्ट कर लिए हैं और दो से चार चम्मच के लगभग इसमें पूरी तरह से घी लग जाती है, जिसकी मात्रा मैंने आप लोगों को बताई है। इसमें आप इलायची कूट करके डाल दें, इससे अच्छी सी खुशबू आती है। ड्राई फ्रूट जो मैंने भुने थे उसे भी आप ऐड कर सकते हैं इसमें। काजू को कट करके डालें। तो अभी मैं इसे कट करके डाल दूंगी। अब आप इसमें शक्कर जो मैंने लिए थे जो टुकड़े टुकड़े करके उसको दो चम्मच पानी में घुला लिया था, उसे भी आप ऐसे करके इसे डालते जाएं, मिलाते जाएं। ध्यान रखें गुठली ना पड़े, ऐसे करके मिलाते रहें, बराबर मिलाते जाएं, तभी ये अच्छे से बन पाएगा। आप चाहे तो दो चुटकी के लगभग इसमें फूड कलर भी है, ये फूड कलर भी मैं इसमें रखूँगी। देखिए इस तरह से आप भी मिलाएं इसे अच्छे से। और थोड़ा थोड़ा करके मैं एक बार नहीं मिला रही हूँ, थोड़ा थोड़ा करके मैं शक्कर का जो ग्रेवी है उसको मैं अच्छे से डालती जाऊँगी इसमें। आप देख सकते हैं, देख सकते हैं मैंने चुटकी भर के लगभग फूड कलर लिए हैं। इससे इसमें कलर बहुत ही अच्छा प्यारा आने आ जाएगा। तो इसे अच्छे से आप मिक्स कर लें। देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है। देखिए इसी तरह पूरे में आप मिक्स करें इसे अच्छे से। इस तरह से आप भी करते जाएं। एक बर्तन में उसको अच्छे से आप इसे देखिए इस तरह से पूरे में मेल्ट कर ले। जितना देर में आपको उसको रखना है इससे आसानी से ग्रीस कर ले इसे। मैं स्पून से करूँ, आप ब्रश से भी कर सकते हैं, इससे भी अच्छे से हो जाता है। हाथ की भी आप सहायता ले सकते हैं। इसे मैं वो ग्रेवी जो है उसे मैं इसमें डाल करके देखिए इस तरह से आप भी इसे डालते जाएं। सबको पहले डाल दूँगी इसके बाद बराबर से इस तरह से आप भी डालें।
ना इसमें आपको फ्रिज की ज़रूरत पड़ती है, बहुत आसानी से बहुत कम टाइम में ये बन भी जाता है। देखिए इस तरह से आप भी बराबर से बराबर से इसे ट्रे राउंड शेप में था इसलिए इसकी शेप अच्छी नहीं, क्योंकि मुझे बर्फ़ी का आकार देना है, इसलिए मैं इसे बीच में इसे अच्छे से इस तरह से दबाते हुए आप भी देखिए थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तब मैं इसे कट करूँगी और सर्व करते हुए आप लोग को दिखाऊंगी कितना अच्छा झटपट बनने वाली ये रेसिपी है। सावन स्पेशल रेसिपी है। इसे आप भगवान को भोग भी लगा सकते हैं, व्रत में भी आप खा सकते हैं अगर फलाहारी न रखते हो तो। आप भी इसी तरह से कट कर लें। देखिए थोड़ा सा ठंडा हो जाए, एक मिनट के लगभग आप इंतज़ार कर सकते हैं। उसके बाद में आप इसे कट करके आप बर्फ़ी का मिठाई का आकार दे दें। पीछे से ऐसे जैसा पीस आप चाहें वैसा रख सकते हैं। देखिए इस तरह से आप भी सावधानी से कट करें, जल्दीबाजी बिल्कुल ना करें। इतनी मज़ेदार ये ब्रेकफास्ट ये मिठाई लगती है कि अगर आप एक बार बनाएंगे तो आप बार बार इसे बनाना चाहेंगे। होली में आप इसे बनाकर मेहमान भी आश्चर्य करेंगे कि क्या चीज़ की बनी है ये मिठाई। मात्र एक केले का मैंने इसमें यूज किया है और देखिए कितनी अच्छी ये बन चुकी है। आप इसे डेकोरेट भी, मैंने काजू जो भुने थे उससे आप इसे बीच बीच में डाल के डेकोरेट कर लें। देखिए इस तरह से, देखिए कितना प्यारा लग रहा है। आप लोग भी प्लीज़ इसे बनाएं कर। अभी मैं इसे निकाल करके आपको सर्व करके दिखाती हूँ। बहुत देखिए कैसे झटपट बनने वाली ये मिठाई है। केले मात्र मैंने एक केले और थोड़े से एक कटोरी गेहूं के आटे से, कोई सोच भी नहीं सकता है कि इतनी जल्दी और इतनी यम्मी रेसिपी बनने वाली है स्वीट से। प्लीज़ आप लोग भी बनाएं, भगवान को चढ़ाएं, खुद खाएं, व्रत में खाएं और कैसा बना मुझसे शेयर करें। अगर आप लोग को मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, धन्यवाद।